हिंदी में लेबै कारण
हम्म, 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 हम्म,
विद्यालय छी। सर आपका नाम क्या हुआ?
मेरा नाम कन्हैया झा हुआ।
झा साहब पूरा परिचय दें आप अपना।
मैं कन्हैया झा, ग्राम पोस्ट जयदेवपट्टी।
जी सर।
इस विद्यालय में हिंदी शिक्षक के रूप में 2007 से कार्यरत हूँ।
जी सर।
और 2015 से मैं प्रभारी प्रधानाध्यापक के पद पर बना हुआ हूँ।
सर यहाँ फिलहाल अभी कितने शिक्षक और शिक्षिका हैं आपके साथ लगभग?
यहाँ अभी 27 शिक्षक शिक्षिकाएं हैं।
जी। कहानी हाई स्कूल है मान लीजिए।
हाँ हाँ, प्लस टू है।
प्लस टू है।
हाँ।
सर यहाँ अभी फिलहाल कितने बच्चे हैं?
यहाँ अभी नवम वर्ग से लेकर बारहवीं कक्षा तक में पाँच सौ चार सौ सतहत्तर बच्चे हैं।
सात सौ जी।
जबकि अभी टेंथ के बच्चे परीक्षा दे चुके हैं।
जी सर।
और बारहवीं के बच्चे की भी परीक्षा हो चुकी है, तो अभी नवम और ग्यारहवीं वर्ग का वर्ग चल संचालन हो रहा है।
सर यहाँ कौन कौन विषय का पढ़ाई हो रहा है? स्पेशली जो जनरली होता है होता ही है, स्पेशली जैसे संस्कृत हुआ, उर्दू हुआ।
हाँ, संस्कृत की भी पढ़ाई हो रही है, हिंदी की हो रही है, उर्दू की हो रही है।
जी, ये सब सब हो रही है।
हाँ हाँ हाँ।
और जो जनरल है वो तो हो ही।
हाँ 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 हाँ, कॉमर्स में और प्लस टू स्तर में कॉमर्स में और विज्ञान में शिक्षक की कमी है अभी।
मैथ, ज्योग्राफी। जी सर, मैं वही पूछने वाला था सर।
हाँ हाँ हाँ।
कि आपके यहाँ कौन कौन चीज की अभाव है, कमी है? जैसे
हमारे यहाँ सबसे पहली आवश्यकता है कि हमारे यहाँ भवन नहीं है।
जी।
विद्यालय प्लस टू हो गया है, लेकिन यहाँ जो भी बाहर से आते हैं और देखते हैं तो उन्हें आश्चर्य लगता है कि यह प्लस टू का प्लस टू विद्यालय है।
जी।
यहाँ हमारे साथ यही सबसे बड़ी समस्या जो इस विद्यालय के साथ है वह है भवन
होना चाहिए, बन,
की कमी, भवन की कमी है और नितांत कमी है।
नितांत कमी है अच्छा, चारों बगल दीवार भी चार दीवार
जी। चार दीवाली भी नहीं है, जिससे असुरक्षित भी हम लोग अपने आप को महसूस करते हैं।
गेट गेट भी नहीं लगा हुआ है।
गेट तो है लगा हुआ, लेकिन गेट लगने के गेट लगने के बावजूद भी जब तक चार दीवारी से इसे सुरक्षित नहीं कर दिया जाएगा तब तक तो दिक्कत है।
और किस चीज़ की कमी इसमें देख रहे हैं, फील कर रहे हैं? जैसे बाथरूम हुआ, बिजली है?
नहीं, बाथरूम की व्यवस्था हो गई है, बिजली, पानी, ये सब कुछ है।
लाइब्रेरी है?
लाइब्रेरी भी है, लैब भी है।
जी।
यहाँ पर जो है आधारभूत संरचना की कमी है, उसका अभाव है। यदि विद्यालय का भवन बन जाए तो हम बेहतर से बेहतर शिक्षा देने के लिए एकदम प्रतिबद्ध हैं, कटिबद्ध हैं। हमारी टीम में जो भी शिक्षक हैं या शिक्षिकाएं हैं, बहुत ही उत्साहित हैं पढ़ाने के लिए।
जी सर। जी सर।
बच्चों को प्रेरित करते रहते हैं, उत्साहित करते रहते हैं पठन पाठन के लिए। जो नहीं आने वाले बच्चे हैं उनके घर तक सूचना दी जाती है फ़ोन के माध्यम से। कभी कभार ऐसा भी होता है कि कुछ शिक्षक निकल भी जाते हैं फ़ील्ड में जाकर के बच्चों के अभिभावकों से संपर्क करने के लिए या समाज के ऐसे लोगों से जिनका समाज पर प्रभाव पड़ता हो, उन लोगों से मिलते जुलते हैं और कहते हैं कि आप घूम घूम करके समाज में इस बात का प्रचार प्रसार करें कि जब हमारे पास शिक्षकों की कमी नहीं है, हम हर एक विषय की शिक्षा देने के लिए तत्पर हैं, तो बच्चे की कमी क्यों?
जी सर।
लेकिन वही है कि बच्चे की जो कमी है या उनको जो थोड़ी सी परेशानी यहाँ पर होती है तो वह जगह को लेकर ही, कमरों के, के लेकर।
आप हमारे चैनल के माध्यम से यहाँ अगल बगल के दूर दराज के मान लीजिए अभिभावक गार्जियन को क्या संदेश देना चाहते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे को आपके यहाँ एडमिशन करवावे और आप जैसे योग्य शिक्षक से वो अपना समझिए कि लाभ उठावे?
मैं यही संदेश देना चाहूँगा, संदेश क्या यही आग्रह करूँगा इस क्षेत्र के लोगों से, अभिभावकों से कि अधिक से अधिक बच्चों को यहाँ पर अर्थात जो नामांकित बच्चे हैं उन्हें प्रेरित करें यहाँ आने के लिए और हम उनको समुचित शिक्षा देने के लिए पूर्ण रूप से तैयार हैं, पूर्ण रूप से तत्पर हैं।
सर, सर सरकार से आपका डिमांड एक मकान जो है, जो उस कैटेगरी का आपका हाई स्कूल प्लस टू तक है, उस हिसाब से आपके पास बिल्डिंग नहीं है, बिल्डिंग का अभाव है, बच्चे को पठन पाठन में बहुत कठिनाई हो रही है। इसलिए यहाँ सरकार से आपका आग्रह है कि यहाँ जल्द से जल्द मकान का निर्माण होना चाहिए, चारों बगल दीवार होना चाहिए और जो कमी है स्वतः उसका अध्ययन संज्ञान लेकर के उस पर उचित कार्रवाई सरकार करे। हमको भी यही उम्मीद लग रही है। हम भी अमरनाथ मिश्रा पत्रकार निवेदन कर रहे हैं सरकार से कि इसका निरीक्षण करें और जल्द से जल्द इसमें हाथ लग जाए। सर आपका क्या कहना है?
मेरा ये यही कहना है कि यह जो क्षेत्र है यह पिछड़ा इलाका पहले से है, हालाँकि अभी वर्तमान में काफ़ी इस इलाके में भी उन्नति हो रही है, रोड सड़क आवागमन की सुविधा हो गई है, रोड सड़क का निर्माण हो रहा है। तो ऐसी स्थिति में विद्यालय है, विद्यालय में नज़दीक के भी बच्चे और दूर दराज के भी बच्चे आते हैं।
जी सर।
तो वे आते हैं और उनके लिए जो यहाँ पर जिस तरह की हम शिक्षा की व्यवस्था चाह रहे हैं वह भवन की कमी के कारण वैसा हम नहीं कर पा रहे हैं।
जी सर।
और यदि भवन की व्यवस्था हो जाती है तो बेहतर से बेहतर ढंग से हम शिक्षा देने के लिए यहाँ पर उपस्थित हैं, तैयार हैं। तो निश्चय है कि ऐसे में समाज के लोगों को विद्यालय से जो उम्मीद है, जो आशा है, वह उनकी पूरी होगी। बच्चे जो यहाँ पर चाहे नज़दीक को के हों या दूर के हों, जो भी आएँगे निश्चित रूप से लाभान्वित होंगे। और अभी जो हम यहाँ पर शिक्षा दे रहे हैं, हमारा विश्वास है, हमारा दावा है कि कोई भी कोचिंग सेंटर, कोई भी ट्विटर यह शिक्षा देने के लिए तैयार नहीं है या नहीं दे सकता है। हमारे पा, हमारे पास जो टीम हाँ हमारी जो टीम है वह टीम बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए।
कॉन्फिडेंस है आपके पास।